नमस्कार, आज मैं आपको बताऊंगी बहुत ही आसान और सरल तरीके से कम से कम एक साथ हम ज़्यादा ब्लाउज को कैसे काटें। जैसे हम एक ही नाप के हमारे पास तीन या चार ब्लाउज आते हैं तो उसकी कटिंग हमें एक साथ करनी है, एक ही नाप का हमें ब्लाउज बनाना है तो उसकी कटिंग हमें कैसे करनी है, तो जैसे टेलर लोग हैं वो किस तरीके से काटते हैं तो आज मैं वही बताऊँगी आपको। यहाँ पे मेरे पास ये तीन पीस हैं, देखिए ये तीन पीस हैं। तो यहाँ पे हमें एक ही नाप का ये ब्लाउज बनाना है तो हम इसको कैसे काटेंगे तो वो भी आज मैं आपको आसान और सरल तरीका बताऊंगी। जब आपके पास एक साथ ज़्यादा ब्लाउज आए हैं तो आप उसको कैसे काटेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमारे पास तीन अस्तर हैं और आपको यहाँ पे दस या पंद्रह मिनट लगेगी ज़्यादा से ज़्यादा ब्लाउज काटने में और बड़ी आसानी से कट जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले हमारा जो अस्तर है उसकी कटिंग करेंगे। तो ये अस्तर है जो डबल है, देखिए इस तरीके से डबल है, तो ये हमारा नाप है। तो पहले हमें इसको डबल करके रख के इसकी जो चेस्ट है वो नापेंगे। अब देखिए यहाँ से हमें चेस्ट का नाप लेना है। तो इसकी जो चेस्ट है वो है बाईस इंच और यहाँ पे इसके जो शोल्डर है वो है बारह इंच और यहाँ पे इसकी जो लंबाई है पंद्रह इंच। तो देखिए जैसे हमारी पीछे का पल्लर बाईस इंच है तो हम यहाँ पे बाईस इंच पे एक निशान लगा लेंगे। उसके बाद हमें तीन इंच लेना है यहाँ पे सिलाई के लिए। तो देखिए मैंने यहाँ पे आगे और पीछे के दोनों पल्लर ले लिए हैं। अब हमें लंबाई देखनी है। तो जैसे हमारे पीछे की लंबाई है पंद्रह इंच, तो यहाँ पे कितनी है साढ़े पंद्रह। तो इसमें हम छोटा बड़ा नहीं करेंगे, बस इसको ऐसे ही रखेंगे और यहाँ पे हम ऐसे करके डबल करेंगे। डबल करने के बाद अब हम यहाँ पे निशान लगाएंगे, क्योंकि इसका गला हम डीप बना रहे हैं तो यहाँ पे हम निशान लगाएंगे साढ़े पाँच इंच पे। ये हमने साढ़े पाँच इंच पे निशान लगाया। अब देखिए आरूमल लेंगे, वो लेंगे हम यहाँ पे छः इंच की और यहाँ पे देखिए हमें ऐसे गोलाई, इसकी गले की चौड़ाई हमें ज़्यादा लेनी है क्योंकि जिसका भी ब्लाउज है उसने बोला मेरा गला चौड़ाई में बनाना, तो ढाई इंच की मैंने यहाँ पे चौड़ाई ली है। गले की लंबाई हम यहाँ पे सात इंच की रखेंगे। अब यहाँ पे देखिए गोलाई, अब यहाँ पे मैंने आरूमल का निशान लगाया है, खुली वाली साइड बंद वाली साइड गला है। तो एकदम सिंपल और आसान तरीका है ये। अब इसमें देखिए मैंने जैसे आपको बताया छोटा बड़ा पल्ला नहीं लिया है, लेकिन हमें जब लंबाई बढ़ानी है तो किस तरीके से बढ़ाएंगे वो भी मैं आपको बताऊंगी। हाँ, अगर आप चाहें तो गले की चौड़ाई दो इंच की भी रख सकते हैं।
जैसे कस्टमर ने बोला है कि मेरा गला चौड़ाई में बनाना, तो मैंने ढाई इंच की चौड़ाई ली है। अगर आप अपने लिए बनाएं तो दो इंच की चौड़ाई रखें और नए हैं तो आप दो इंच की चौड़ाई रखें। तो यहाँ पे देखिए ये हमारा पीछे का, ये आगे का है, इसमें कुछ नहीं है, बस आगे पीछे के दोनों पल्लर बराबर हैं, लेकिन एक पल्लर को निकालेंगे, उसको पीछे का रखेंगे, एक आगे का रखेंगे। आगे की साइड देखिए हमें यहाँ पे आधा इंच कटिंग करना है कि झोल ना आए, ये जरूरी है। अब यहाँ पे हम निशान लगाएंगे देखिए तीरे का, तेरह इंच पे एकदम परफेक्ट रहेगा हमारा तीरा। और यहाँ पे एक इंच लेंगे और इसको ऐसे गोलाई में, तो ये हमारा तीरा हो गया। अब हमारा जो फिटिंग का कपड़ा है वो निकालेंगे। तो देखिए जैसे हमारा बाईस इंच है पीछे का पल्लर, बाईस का आधा करेंगे इस तरीके से और यहाँ पे हम ऐसे रखेंगे। तो देखिए यहाँ पे आएगा हमारा ग्यारह इंच, ये हमारा फिटिंग का है। अब देखिए ग्यारह इंच हमारा फिटिंग का है। तो देखिए हम इसको तीन भागों में बांटेंगे। हम क्या करेंगे, यहाँ पर साढ़े तीन इंच का तीरा बनाएंगे। जो बगली का तीरा है वो साढ़े तीन इंच का और जो हमारी कटोरी है साढ़े सात इंच, तो साढ़े सात इंच की हमने कटोरी बनाई है। अब हम इसको देखिए गोलाई में अच्छा सा शेप देंगे, जैसा भी आपको अच्छा लगे उस तरीके से आप इसमें शेप का निशान लगा लें। सबसे पहले तो हमें तीरे का कटिंग करना है, नीचे का तीरा, ये बगली का तीरा है हमारा, ये नीचे का तीरा है और इसमें हम प्लेट डालेंगे। तो इसके लिए देखिए हमें इसको ऐसे करके बीच में से कट करना है। अब देखिए ये आरुमल का जो कटिंग का कपड़ा बचा हुआ था इसमें से हमें नीचे का पार्ट निकालेंगे। यहाँ पे हम इसको ऐसे रखेंगे। तो देखिए यहाँ पे हमें लेना है एक इंच, एक इंच लेना है हमें यहाँ पे इस तरीके से। नीचे की साइड भी हम एक इंच लेंगे, जैसा ही शेप है उसी तरीके से रखेंगे और हमें कुछ नहीं करना है। ये हमारा नीचे का पार्ट है। अब देखिए हमारा ये नीचे का पार्ट है तो हम यहाँ पे एक कट लगा लेंगे क्योंकि हमें इसमें एक प्लेट डालनी है। नीचे की साइड हम यहाँ पे कट लगाएंगे कि ये हमारा प्लेट का है, इसको अलग रखेंगे। अभी हमारा ऊपर का पार्ट है। तो देखिए यहाँ पे हमारा ये गले का कपड़ा बचा हुआ है तो इसमें से देखेंगे, इसमें से नहीं निकलेगा ये, तो दूसरा कपड़ा देखेंगे।
तो देखिए हमने अस्तर लिया है और इसको हमने इस तरीके से रखना है। अब इसमें हमें क्या करना है, आधा इंच लेना है हमें सिलाई के लिए, बाकी हम इसी के बराबर कटिंग करेंगे और गला हम इसका भी बनाएंगे। नीचे की गोलाई हमें एक इंच लेनी है, यहाँ पे एक इंच। तो देखिए नीचे की साइड मैंने एक इंच लिया है और गोलाई में कटिंग कर लिया है। अब इसको भी हटा देंगे। यहाँ पे भी हम कट लगा लेंगे कि ये हमारा नीचे का है। देखिए अब जब हम इसको जोड़ेंगे ना तो इस तरीके से इसको जोड़ना है हमें, इस तरीके से। यहाँ पे ज़्यादा है वो हमारा प्लेट आएगा। अब यहाँ पे हमारा ये अस्तर बचा हुआ है तो इसको हम बाद में देखेंगे। अब हमारे पास ये दो अस्तर है तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसको हमें डबल करके रखना है। तो हमने यहाँ पे अस्तर को डबल करके रखा है, तो ये हमारा पीछे का है। तो देखिए यहाँ पे हम पीछे का गला बनाएंगे, वो दस इंच का बनाएंगे। पीछे की प्लेट हम यहाँ पे ऐसे निशान लगाएंगे, तो यहाँ पे हम कट लगा लेंगे। ये हमारा पीछे का हो गया। अब यहाँ पे देखिए हमें अपना कटोरी रखना है, तो जैसे हमारा ये बराबर कटिंग है तो इसी को हम रखेंगे। तो यहाँ पे हमें गोलाई में कपड़ा है तो इसको रखेंगे। यहाँ पे रखना हमें बगली का तीरा। ये नीचे का तीरा है, ये हमारा कटोरी का तीरा है। तो ये हमारा नीचे का तीरा है। तो देखिए यहाँ पे मैंने अस्तर की कटिंग कर ली है। अब हमारा जो साड़ी का कपड़ा है उसकी कटिंग करेंगे, तो वो देखिए किस तरीके से करेंगे।
तो देखिए यहाँ पे मैंने दोनों स्थलों को इस तरीके से बराबर रखा है और यहाँ पे जो हमारा तीसरा कपड़ा है उसकी चौड़ाई ज़्यादा है और ये बॉर्डर अलग से बना हुआ है, तो इसको मैं अलग से काटूंगी। देखिए इस तरीके से ये दोनों बराबर है तो हमने दोनों को रखा है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे पीछे का पल्ला रखेंगे। तो साड़ी का कपड़ा है वो हमें थोड़ा बड़ा ही काटना है। यहाँ पे रखेंगे हम अपनी कटोरी। यहाँ पे मैंने ये पीछे का पल्ला रखा है और ये हमारा ऊपर का पार्ट है और ये नीचे का पार्ट है और ये बगली का तीरा, ये हमारा नीचे का तीरा है। ये हमारा नीचे का तीरा है। अब ये कपड़ा बचा हुआ है तो इसमें से हमें बाजू निकालनी है। तो सबसे पहले हम इसकी लेस को निकालेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमें, हमारे पास दो तरीके हैं बाजू की कटिंग के। अगर आप चाहें तो इसको इस तरीके से निकाल सकते हैं। तो यहाँ से आप निकालेंगे तो छोटी बाजू निकलेगी और अगर आप बड़ी बाजू निकालना चाहते हैं तो फिर आपको इस तरीके से निकालना पड़ेगा। तो यहाँ पे हमारा कपड़ा है 8 इंच की लंबाई है। सबसे पहले हम इस कपड़े को काटेंगे। अब देखिए यहाँ पे हमारी हैवी चेस्ट है तो हमें कपड़े को इस तरीके से डबल करना है। डबल करने के बाद अब हम इसकी चौड़ाई देखेंगे। इसकी चौड़ाई है कपड़े की, वो है हमारी करीब 10 इंच होनी चाहिए। यहाँ पे हम 10 इंच की चौड़ाई रखेंगे इस तरीके से, 10 इंच की चौड़ाई। और यहाँ पे लगाएंगे निशान कटिंग का। तो 3 इंच हम यहाँ पे लेंगे। यहाँ पे हमने 3 इंच लिया और इसको देखिए हमें ऊपर की साइड ऐसे कम करते हुए लेके जाना है। उसके बाद जो हमारा ये कपड़ा है इसमें से हमें इसको जोड़ना है।
तो देखिए यहाँ पे हमने इसको जोड़ दिया, इसको ऐसे रखेंगे और यहाँ पे हम इसको ऐसे जोड़ेंगे। तो ये हमारा डबल है दोनों बाजू के लिए है इस तरीके से। तो अगर आप इसमें अस्तर लगाना चाहें तो अस्तर भी लगा सकते हैं और सिंपल बनाना चाहें तो सिंपल भी बना सकते हैं। अब यहाँ पे हमें, अब देखिए यहाँ पे भी हमारे कपड़े की लंबाई 8 इंच है और इसकी जो चौड़ाई है वो 15 इंच है। तो हमें यहाँ पे लेना है 10 इंच। तो इसको ऐसे करना है देखिए इस तरीके से। और यहाँ पे हमें चौड़ाई कितनी है, 10 इंच। अब हम यहाँ पे लेंगे 4 इंच। तो यहाँ पे हम 3 इंच भी ले सकते हैं, 4 इंच भी ले सकते हैं। फिर आप लोग कमेंट करके बोलेंगे कि यहाँ पे आपने 4 इंच क्यों लिया। ये कुछ तरीके हैं बाजू कटिंग करने के। तो आप 3 इंच भी ले सकते हो, आप 3 इंच लेना चाहें तो 3 इंच भी ले सकते हैं, 4 इंच भी ले सकते हैं। तो मैं अलग-अलग शेप में कटिंग करती हूँ बाजू की। अब हमारे पास एक कपड़ा है, इसको यहाँ पे जोड़ देंगे इस तरीके से। अब यहाँ पे देखिए हमारी ये बाजू है। जैसे मैंने आपको ये 2 ब्लाउज रख के कटिंग किया है, उसी तरीके से हमें इस तीसरे के ऊपर अस्तर रखना है और कटिंग करना है। एकदम आसान और सरल तरीका। तो आशा करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है। तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर कुछ पूछना चाहते हैं तो प्लीज़ नीचे कमेंट कीजिए। और जो नए लोग हैं वो हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इससे क्या है, आने वाली जो नई वीडियो है उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। धन्यवाद।